नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम हिंदी के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने वाले हैं जो PTET व बीएसटीसी के पिछले एग्जामों में पूछे गए हैं। तो एक तरह से आपके हिंदी का मॉडल पेपर है PTET व बीएसटीसी एग्जाम के लिए। इस वीडियो में हम लगभग 30 क्वेश्चन देखेंगे। अंत में आपको कमेंट करके जरूर बताना कि इन 30 में से आपको कितने क्वेश्चन एकदम करेक्ट आ रहे थे, इससे आपको आपकी तैयारी का अंदाजा लगेगा। तो क्वेश्चन फर्स्ट है, यदि गृह का अर्थ घर है तो ग्रह का क्या अर्थ हो जाएगा? तो देखिए गृह, गृह यानी घर या मकान, मकान का पर्यायवाची शब्द है गृह। तो ग्रह का क्या अर्थ हो जाएगा? महल, नक्षत्र, ग्रहण या फिर झोपड़ी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने? ऑप्शन सेकंड नक्षत्र। ग्रह का अर्थ होता है नक्षत्र, ऑप्शन सेकंड। अगला क्वेश्चन है, अंतिम सीमा किस शब्द का अर्थ है? तो देखिए अंतिम सीमा किस शब्द का अर्थ हो जाएगा? सीमाहीन, क्षितिज, असीम या पराकाष्ठा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने? पराकाष्ठा। पराकाष्ठा का मतलब क्या होता है? चरम सीमा, चरम सीमा या फिर सीमांत, इसको बोलते हैं अंतिम सीमा या पराकाष्ठा। और देखिए बाकी शब्दों की अगर बात करें तो क्षितिज, क्षितिज का मतलब क्या होता है? जहां पृथ्वी व आकाश मिलते हैं उसको बोलते हैं क्षितिज। असीम का मतलब क्या होता है? असीम का मतलब होता है जिसकी कोई सीमा ही नहीं हो, जिसकी कोई सीमा नहीं हो उसको बोलते हैं असीम। और पराकाष्ठा अपने हो जाएगा अंतिम सीमा या सीमांत या परिम सीमा, परम सीमा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द मनुष्य का पर्यायवाची नहीं है? अनुज, मानव, मनुज या व्यक्ति। तो देखिए पर्यायवाची कौन सा मनुष्य का नहीं है? मानव मनुष्य को बोलते हैं, मनुज बोलते हैं, मनु की संतान मनुष्य। व्यक्ति भी मनुष्य का पर्यायवाची शब्द है, लेकिन अनुज, अनुज मनुष्य का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अनुज का मतलब होता है कनिष्ठ, कनिष्ठ या फिर छोटा भाई, ये बोलते हैं अनुज। देखिए यहाँ पर ज है पीछे, ज का मतलब जन्म लेना, अनु का मतलब बाद में, मतलब जो बाद में जन्म जन्म लेता है यानी कि छोटा भाई, उसको बोलते हैं अनुज। तो अनुज ये मनुष्य का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये छोटे भाई का पर्यायवाची शब्द है, ऑप्शन फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द पहाड़ का पर्यायवाची शब्द नहीं है? गिरी, अधर, पर्वत या शैल। तो देखिए गिरी बोलते हैं पहाड़ को, पर्वत बोलते हैं पहाड़ को, और शैल, शैल यानी कि चट्टान, यानी कि इसका अर्थ निकलता है पहाड़ के रूप में। लेकिन जो अधर है, अधर इसको पहाड़ नहीं बोलते हैं। अधर किसका पर्यायवाची शब्द है? अधर है अपने होठ या फिर आकाश का पर्यायवाची शब्द। अधर एक अनेकार्थक शब्द है, होठ या आकाश का पर्यायवाची शब्द। तो ऑप्शन सेकंड अपने हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या है? देखिए काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो कवि का स्त्रीलिंग रूप होगा कवयित्री, ऑप्शन थर्ड इसका सही आंसर होगा। देखिए कवियत्री नहीं होगा, कवयित्री होगा कवि का स्त्रीलिंग रूप। इसका शुद्ध शब्द भी पूछा जाता है, कवयित्री का शुद्ध शब्द क्या है? तो यह भी आपको ध्यान में रखना है, शुद्ध शब्द है कवयित्री, ऑप्शन थर्ड।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन छह, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द पूछा है यहाँ पर। तो देखिए परवृत्ति, प्रवृत्ति, प्रवृत्ति या फिर प्रवृत्ति। देखिए ऑप्शन थर्ड और चार एक एक समान प्रिंट हो गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर शुद्ध शब्द कौन सा हो जाएगा? ये होगा अपने प्रवृ और ये ती, इस प्रकार। तो ऑप्शन थर्ड या ऑप्शन चार ये अपने सही आंसर हो जाएगा, ये शुद्ध है। अगला क्वेश्चन है, किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? तो देखिए बुद्धिजीवी को हम कैसे लिखेंगे, कौन सा शुद्ध हो जाएगा? तो देखिए बुद्धि तो हम ऐसे लिखते हैं, ये बुद्धि और जीवी इसमें हो जाएगा दोनों मात्रा एक ही बड़ी। तो ऑप्शन फर्स्ट अपने एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, बुद्धिजीवी हम इस प्रकार लिखते हैं, यह शुद्ध है। अगला क्वेश्चन है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो देखिए सौभाग्यशाली को हम किस प्रकार लिखेंगे? तो देखिए ये सब आपको ध्यान में रखना है, ये प्रैक्टिस से आएंगे आपको। तो देखिए सौभाग्यशाली कैसे लिखते हैं, सौ के ऊपर ओ की मात्रा, सौभाग्यशाली इस प्रकार लिखेंगे, ये सौभाग्यशाली। ऑप्शन सेकंड इसका हो जाएगा एकदम शुद्ध शब्द, सौभाग्यशाली इस प्रकार लिखेंगे। अगला क्वेश्चन है, शिखर का समानार्थी शब्द कौन सा है? देखिए शिखर का मतलब क्या होता है? चोटी। तो इसका समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा? पर्वत नहीं होगा, ऊंचाई भी नहीं होगा, सिर भी नहीं होगा, समानार्थक शब्द पूछा है तो ये हो जाएगा अपने चोटी, पर्वत की चोटी, जैसे माउंट एवरेस्ट एवरेस्ट हो गई, गुरु शिखर हो गई, ये अपने शिखर का समानार्थी शब्द हो जाएगा, ऑप्शन चार। अगला क्वेश्चन है, इनमें से तत्सम शब्द कौन सा है? तो देखिए हमने तत्सम तद्भव या फिर उपसर्ग, प्रत्यय, विलोम शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियां, बहुत सारे वीडियो हमने पहले ही देख लिए हैं, काफी अच्छे ढंग से समझ के देखे थे। वो सारे वीडियो भी अगर आपने नहीं देखे तो आपको वन बाय वन करके जरूर देखने चाहिए, काफी अच्छे ढंग से उनको देखा था। जैसे पर्यायवाची शब्द भी हमने देख लिए थे, वाक्यांश के लिए एक शब्द भी देख लिया था, इसके अलावा शब्द शुद्धि वो भी हमने नियम देख लिए थे क्वेश्चन के माध्यम से, वो भी आपको देखने चाहिए। तो देखिए इसमें तत्सम शब्द कौन सा हो जाएगा? अवतार, अगस्त, आम या आलस। तो देखिए अवतार इसमें हो जाएगा तत्सम शब्द, ऑप्शन फर्स्ट इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। अवतार तत्सम है और इसका अगर तद्भव देखें तो क्या हो जाएगा? अवतार इसका तद्भव हो जाएगा। अगस्त कौन सा शब्द है? अगस्त है विदेशी शब्द, जैसे अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, ये सभी विदेशी यानी कि अंग्रेजी भाषा के शब्द हैं। आम एक तद्भव है, आम का अगर तत्सम देखें तो क्या हो जाएगा? आम्र हो जाएगा। आलस भी तद्भव है, आलस का तत्सम देखें तो क्या हो जाएगा? अपने आलस्य हो जाएगा, आलस्य। तो अपने इसमें तत्सम शब्द कौन सा हो जाएगा? अवतार तत्सम है, बाकी सभी तद्भव या विदेशी शब्द हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? देखिए कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? अंकुर, पाषाण, उच्च या ईर्षा। तो देखिए अंकुर तत्सम है, पाषाण तत्सम है, उच्च तत्सम है, लेकिन ईर्षा ये तद्भव शब्द है, ये तत्सम नहीं है। इसका तत्सम क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ईर्ष्या, इस प्रकार लिखेंगे तो ऑप्शन चार हो जाएगा अपने सही आंसर, यह तद्भव है। और बाकी शब्दों की अगर बात करें, अंकुर, इसका तद्भव क्या होगा? इसका तद्भव क्या हो जाएगा? अंखुआ, अंकुआ इसका तद्भव है अंकुर का। पाषाण तत्सम है तो इसका तद्भव क्या हो जाएगा? पाषाण बोलते हैं पत्थर को, ये तद्भव हो जाएगा पत्थर या फिर पाहन, ये दोनों इसके तद्भव है। उच्च का तद्भव अगर देखें तो क्या होगा? ये हो जाएगा अपने ऊंचा, तो ये भी आपको ध्यान में रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, ऐच्छिक का विलोमार्थी शब्द कौन सा हो जाएगा? देखिए ऐच्छिक का मतलब क्या होता है? ऐच्छिक का मतलब होता है वैकल्पिक, तो इसका विलोम शब्द क्या हो जाएगा? अनिवार्य, ऑप्शन सेकंड। अगला क्वेश्चन है, कृत्रिम शब्द का विलोम शब्द कौन सा हो जाएगा? देखिए काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। कृत्रिम मतलब इसका विलोम हो जाएगा अपने प्राकृतिक, प्राकृतिक या नैसर्गिक, नैसर्गिक। तो देखिए स्वाभाविक नहीं होगा, निष्कपट नहीं होगा, निर्भय नहीं होगा, यहाँ पर होना चाहिए प्राकृतिक। तो यहाँ प्राकृतिक नहीं दे रखा है तो यहाँ पर प्रकृति हो जाएगा, ऑप्शन चार, प्राकृतिक या फिर नैसर्गिक कृत्रिम का विलोम शब्द हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जो नपा तुला बोलता हो इसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? वाक्यांश के लिए एक शब्द वाला क्वेश्चन है ये। तो देखिए जो नपा तुला बोलता हो उसको बोलते हैं मितभाषी, ऑप्शन थर्ड। मतलब जो कम बोलता हो या आवश्यकता अनुसार बोलता हो उसको मितभाषी बोलते हैं, ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है, किए गए उपकार को नहीं मानने वाला क्या कहलाता है? तो देखिए किए गए उपकार को नहीं मानने वाला ये कहलाता है अपने कृतघ्न, ऑप्शन चार। देखिए कृतघ्न तो होता है किए हुए उपकार को नहीं मानने वाला, और इसका विलोम पूछ ले तो जो किए हुए उपकार को मानता है उसको क्या बोलते हैं? कृतज्ञ बोलते हैं, ऑप्शन फर्स्ट। और कृतज्ञ हो जाएगा किए हुए उपकार को नहीं मानने वाला। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन सोलह है, मूल कथा में आने वाला प्रसंग क्या कहलाता है? गौण कथा, अंतर्कथा, संदर्भ या आख्यायिका। तो देखिए जो मूल कथा में आने वाला प्रसंग होता है उसको अंतर्कथा कहते हैं, ऑप्शन सेकंड। किसी प्रसंग में अंतर्निहित कोई कथा होती है, अन्य कथा, उसको अंतर्कथा के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन सत्रह है, किस शब्द के रूप एक वचन और बहुवचन में एक से ही रहते हैं? सैलानी, चिंगारी, चोटी या फिर नदी। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए इसका आंसर हो जाएगा अपने सैलानी, ऑप्शन फर्स्ट। सैलानी का एक वचन और बहुवचन एक से ही रहता है, क्योंकि देखिए सैलानी, एक सैलानी आया हो तो भी हम सैलानी कहेंगे, बहुत सारे अगर बाहर के व्यक्ति घूमने के लिए आए हो तो भी उनको सभी को सैलानी ही कहेंगे, इसका बहुवचन नहीं बनता है, एक वचन व बहुवचन एक से ही रहते हैं। बाकी देखिए चिंगारी, चिंगारी का अगर बहुवचन बनाएंगे तो क्या हो जाएगा? चिंगारियां हो जाएगा, चिंगारियां, चिंगारियां। चोटी, इसका भी अगर चोटियां हो जाएगा, चोटी का चोटियां, नदी का नदियां हो जाएगा, लेकिन सैलानी का सैलानी ही रहता है। तो इसका आंसर हो जाएगा अपने ऑप्शन फर्स्ट। क्वेश्चन अठारह है, तत्धनमय का संधि रूप कौन सा होगा? तो देखिए संधि के नियम आपको ध्यान में होना चाहिए। तत्धनमय ये होता है अपने तन्मय का संधि विच्छेद, ऑप्शन थर्ड हो जाएगा अपने सही आंसर। और इसमें संधि कौन सी है? व्यंजन संधि है। देखिए आपको इनके नियम ध्यान में होने चाहिए। जैसे देखिए किसी भी वर्ण का पहला अक्षर आ जाए, उसके बाद अगर म या फिर न आए तो ये जो पहला अक्षर है उसी वर्ण के पांचवें अक्षर में परिवर्तित हो जाता है। जैसे देखिए ये त, थ, द, ध, न, यहाँ पर देखिए ये त आ रहा है यहाँ पर फर्स्ट वाला, यहाँ पर तो ये जो त है इसके बाद में म आ गया तो ये त किसमें परिवर्तित हो जाएगा, न में परिवर्तित हो जाएगा। यहाँ पर ये त आधा है तो ये भी न आधा हो जाएगा, तो त तो ये त ही हो जाएगा, आधा न, फिर ये हो जाएगा मय, तन्मय, इसका हो जाएगा ऑप्शन थर्ड वाला सही आंसर तन्मय। क्वेश्चन उन्नीस है, कन्नी काटना का क्या अर्थ होता है? तो देखिए कन्नी काटना इस मुहावरे का क्या अर्थ है? इसका अर्थ होता है अपने बचकर निकलना, ऑप्शन थर्ड, बचकर निकलना या फिर क्या होता है इसका अर्थ, सामने नहीं आना, इस मुहावरे का अर्थ होता है ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन बीस है, सांच को आंच नहीं मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो देखिए सांच को आंच नहीं इस मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? सांच किसको बोलते हैं? सच्चाई या सच्चा, आंच मतलब कोई भी नुकसान नहीं। तो देखिए ये सच्चा आदमी किसी से नहीं डरता, तो यही इसका हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट आंसर। बाकी देखिए सच्चे को आग नहीं जला सकती, ये गलत है। सच्चे के पास आग नहीं जलती, ये भी गलत है। सच्चे को आग की गर्मी नहीं लगती, यहाँ पर आग से संदर्भित तो कोई इसका अर्थ निकल ही नहीं रहा है, तो ऑप्शन फर्स्ट ही अपने हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर। देखिए सच्चाई को किसी भी सबूत की आवश्यकता नहीं होती, वह एक दिन सामने आ ही जाती है। इसका भावार्थ क्या निकल रहा है? सच्चे आदमी किसी से नहीं डरता, ऑप्शन फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है, कौवा चला हंस की चाल का अर्थ क्या हो जाएगा? तो देखिए कौवा चला हंस की चाल, अपनी झूठी प्रशंसा करना बिल्कुल गलत। छोटों द्वारा बड़ों की नकल करना, ये इसका हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर। छोटों द्वारा बड़े की नकल करना या बड़े आदमी का अनुसरण करना, ये इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौवा चला हंस की चाल, ऑप्शन सेकंड। बाकी देखिए निर्धन द्वारा धनवान की नकल करना, ये भी गलत है। मूर्ख द्वारा बुद्धिशाली का दिखावा करना, यह आपको कहीं कहीं सही लग सकता है, लेकिन इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सेकंड एकदम करेक्ट आंसर है इसका। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध वाक्य कौन सा है? देखिए वीडियो थोड़ा सा आपको ब्लर नजर आ रहा होगा, तो आप वीडियो क्वालिटी 240 या 360 में करके देखेंगे तो आपको आराम से दिख जाएंगे। शुद्ध वाक्य कौन सा है? आप चलो, तुम चलिए, आप चलिए, फिर तुम चल। तो इसका शुद्ध क्या हो जाएगा? आप चलिए, इसका हो जाएगा एकदम शुद्ध वाक्य, ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध वाक्य कौन सा है? देखिए दो से तीन क्वेश्चन आपके शब्द शुद्धि से संबंधित पूछे जाएंगे, जिसके जो आठ से दस नियम है, महत्वपूर्ण नियम मैंने पहले करा दिए हैं क्वेश्चन के माध्यम से, वो भी आप देख सकते हैं। तो देखिए इसमें शुद्ध वाक्य कौन सा हो जाएगा? मुझे घर जाना है, मैंने घर जाना है। तो देखिए मैंने घर जाना है ये तो बिल्कुल भी गलत हो जाएगा। मुझको घर जाना है और मेरे को घर जाना है। तो देखिए इसमें सबसे अच्छा और शुद्ध वाक्य कौन सा है? मुझे घर जाना है, ऑप्शन फर्स्ट इसका हो जाएगा एकदम शुद्ध वाक्य।
अगला क्वेश्चन है, किस शब्द में अधि उपसर्ग नहीं है? देखिए अधि उपसर्ग किसमें नहीं है? अधिपति, अध्याहार, अधिभार या फिर अधिक। तो देखिए अधिपति में अधिधनपति, इसमें अधि उपसर्ग है। अधिधन आहार, अध्याहार, इसमें भी अधि उपसर्ग है। अधिधन भार, इसमें भी अधि उपसर्ग है, लेकिन अधिक में कोई उपसर्ग नहीं है। तो ऑप्शन चार हो जाएगा अपने एकदम करेक्ट आंसर, अधिक में अधि उपसर्ग नहीं है। क्वेश्चन पच्चीस है, स्वर्ग शब्द से बना विश्लेषण कौन सा है? तो देखिए स्वर्ग शब्द से विश्लेषण ने यहाँ पर विशेषण पूछा है। तो देखिए स्वर्गीय, स्वर्गपूर्ण, स्वर्गम या फिर स्वर्ग युक्त। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? स्वर्ग से विशेषण बनता है स्वर्गीय, स्वर्गीय या फिर स्वगीर्क, स्वर्गीय या फिर स्वर्गीय इसका विशेषण बनता है, ऑप्शन फर्स्ट। क्वेश्चन छब्बीस है, किस वाक्य से से का प्रयोग आपादान कारक के रूप में हुआ है? तो देखिए अपने कारक पड़े होंगे, उसमें एक तो से किसमें आता है? करण से, कर्ता ने कर्म को करण से, ये करण से, ये वाला से के द्वारा के अर्थ में प्रयुक्त होता है, के द्वारा के अर्थ में। और आपादान से जो आता है, आपादान से ये पृथक होने के अर्थ में या फिर अलग होने के अर्थ में प्रयुक्त होता है आपादान से कारक। तो देखिए इसमें अलग होने के अर्थ में कौन सा वाक्य है? त्योहारों से प्रभाव पड़ता है, बिल्कुल गलत, इसमें त्योहारों से प्रभाव पड़ रहा है ना कि अलग हो रहे हैं। घोड़ा दबाते ही बंदूक से गोली निकली, तो देखिए बंदूक से गोली निकली मतलब बंदूक से गोली अलग हुई है, तो इसमें अलग होने से अर्थ के लिए हो गया ये अपादान कारक, तो ऑप्शन सेकंड हो जाएगा इसका सही आंसर। पृथक होने या अलग होने के अर्थ में हो जाएगा अपादान कारक, क्योंकि यहाँ पर बंदूक से गोली क्या हो रही है, अलग हो रही है। बाकी रोगी ने अपने मनोबल से बीमारी पर विजय प्राप्त की, तो देखिए मनोबल से बीमारी पर विजय प्राप्त की मतलब मनोबल के द्वारा, यानी कि करण कारक है इसमें, करण से। और बालक कलम से लिखना सीख रहे हैं, यानी कि कलम के द्वारा लिखना सीख रहे हैं, तो इसमें भी करण कारक हो जाएगा। और आपादान से कारक का प्रयोग किसमें हो रहा है? घोड़ा दबाते ही बंदूक से गोली निकली, ऑप्शन सेकंड। अगला क्वेश्चन है, किस वाक्य में अच्छा शब्द क्रिया विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुआ है? तो देखिए क्रिया विशेषण किसको बोलते हैं? जो क्रिया की विशेषता का बोध कराता है उसको बोलते हैं क्रिया विशेषण। तो इसमें अच्छा शब्द किस वाक्य में क्रिया विशेषण के रूप में प्रयुक्त हो रहा है? रमेश अच्छा लड़का है, तो देखिए इसमें नहीं होगा। अच्छा मैं चला, इसमें भी नहीं होगा। हमें अच्छों के साथ रहना चाहिए, इसमें भी नहीं होगा। और कपिल अच्छा खेता है, देखिए खेता नहीं, यहाँ पर खेलता होगा, कपिल अच्छा खेलता है, इसमें हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर, अच्छा शब्द क्रिया विशेषण के रूप में, क्योंकि देखिए खेलता तो है लेकिन कैसा खेलता है, बहुत अच्छा खेलता है, अच्छा खेलता है, तो इसका हो जाएगा क्रिया विशेषण के रूप में प्रयुक्त, ऑप्शन चार। क्वेश्चन अट्ठाईस है, निडर शब्द में कौन सा समास है? तत्पुरुष, अव्ययी भाव, कर्मधारय या द्विगु। तो देखिए निडर में समास हो जाएगा अपने अव्ययी भाव समास। निडर मतलब बिना डर के, बिना डर। देखिए निडर हो गया, निसंदेह हो गया, इन सभी में कौन सा समास हो जाएगा? अव्ययी भाव समास हो जाएगा, ऑप्शन सेकंड। अगला क्वेश्चन है, पवन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा?
पो धन अन, प धन वन, पव धन न, पौ धन अन। तो देखिए पवन का अपने क्या हो जाएगा? पो धन अन, ऑप्शन फर्स्ट। और इसमें संधि पूछ ले तो कौन सी संधि इसमें? स्वर संधि की ये अयादि संधि है पवन में। देखिए इसमें पो, पो में क्या हो जाएगा? ओ, प प्लस ओ, फिर क्या इसमें अन है, तो पो धन अन मिलकर क्या बनता है? ये बनता है अव, अ बनता है। आधा पाई आगे हो गया प धन अ धन न, तो ये क्या हो जाएगा? पवन हो जाएगा। इसमें संधि कौन सी हो जाएगी? ये हो जाएगी अपने अयादि संधि। अगला क्वेश्चन है वीर धन उचित का संधि शब्द कौन सा हो जाएगा? तो देखिए वीर धन उचित यानी कि वीरोचित, ऑप्शन थर्ड। इसमें संधि कौन सी है? इसमें संधि है अपने गुण संधि, गुण संधि। देखिए इसमें वीर धन उचित, वीर र, र का हो जाएगा अ, अ और उ मिलकर ये क्या बन रहा है? अ व उ मिलकर ये बन रहा है ओ, तो वीरोचित इसका हो जाएगा एकदम सही आंसर, गुण संधि इसमें। तो दोस्तों ये थे अपने 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन हिंदी के, बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। तो इन क्वेश्चन में से आपको कितने क्वेश्चन एकदम करेक्ट आ रहे थे आप कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।